जैसा कि आप लोगों को पता है कि अपनी क्लासिस चार दिन से नहीं थी लेकिन अब हम उनको कंटीनियू करते हैं रीजन यह था कि मेरी जो नेक थी उसमें प्रॉब्लम हो गई थी तो बाकी आईए हम कंटीनियू करते हैं एक प्रीविएस वीडियो में सायद आप देखिएगा तो सेल्फ वाली वीडियो है जिसमें हमने रहसी क्रोकल पढ़ा था और रफ्लेक्टिव पढ़ा था जिसमें हमने क्या पढ़ा था सर आपका एंपसेसिव और आपका रफ्लेक्टिव पढ़ा था उसमें छोटी सी मिस् पर बाद मैं मैंसेज किया कि सर यहां पर यह वाली गलती हो गही है तो मैं आप लोगों को पहले इंफर्म करनूं कि बाए मिस्टेक है यह थोड़ी सी क्या है आप इनको मान सकते हैं टाइपिंग मिस्टेक है लिखते लिखते चोटी-चोटी गलती है हो जाती है चली आगे आ पढ़ना है आपको सबसे पहले आप जाए यहीं डिस्रिप्शन में नीचे आपको प्लेलिस्ट दी होगी फस्ट वीडियो से स्टाइडिंग से देखिए और पूरी वीडियो अंत तक देखिए ताकि आपको इंग्लिस एक हॉलिस्टिक एप्रोच में दिखाई दे और होते हैंं कीठर नीदर एजियर यहां हमारी लिए उते हैं आप को यह पता है झाई जो मेनि-ंग होती है एपिक हैनं अस टू में होती है बडियों होती है एन थू जो में रुप्रिज़ेंट करते हैं और को यी सम क्या बताते हैं और लेगंसे इनकघुत पर ड को सकती होan फ जैसे यहां पर आजाए हम देखें कि इन में जैसे इदर हो गया और बोथ हो गया जो बोथ यूज करते हैं वो आप तो लोग और बी तो इनको कम्प्लिट लेकिन इदर में आप क्या करते हैं कि जैसे ए और बी ए भी और बी मतलब इम世界 वैने यहи प्रव sanctions कर लेते हैं इदर यूज कर लेते हैं ऑ जैसे आपको गता ने इंदां में से कोई नहीं कि आप क्या था क्या यूज कर देते हैं तो यह होते हैं यह होते हैं करते हैं यह जो आपके प्रोनावन है जिसे इदर हो गया इदर हो गया इच हो गया इसकारण से यह क्या होते हैं थोड़ा सा ध्यान डखना अब अगर इस डिस्टूबिटिव नेचर की हैं करते हैं तो जैसे आपको पता है कि अगर कोई भी आपका जो नाउन है या प्रोनावन है वो इसके साथ जो हमें वर्व यूज करनी है वह आप हमेशा यूज करें कि सिंगूलर तो याद रखना बेटा कि इनके साथ जब भी आप एक हैल्पिंग वाग यूज करें याखन मैं यूज करें तो वो सिंगूलर यूज करें थोड़ा सा आपका सब्जेक्ट पर एग्रिमेंट वादा कॉन्चाप्ट रूबिया तो हमेशा याद रखने डिस्टूइट प्रोनाउंस के साथ आलवेज वी यूज वर्ट सिंगूलर इनके साथ हमें जो बभ यूज करनी है व यूज को समझ लेते हैं एक कॉश्टन लिखिये नीदर ओफ इस ट्रैंड वाइस आर अवाउट तू इंस दी क्लास्वर यहां पर आजाएं यहां पर मैं भी कह लेखना है निदर ओफ इस 10stones वाइस are allowed इंटर इस न इंटर दी क्लास्मर्व यहां आप द दक짜 इनicon दि Curry हमारे लिए यह आप देख रहे हैं अओ यह हमारे लिए क्या और आ अधि से क्रमर्ण ऑपनल घ्र फाटम्स उगया यह एक अपनी proposition का object हो गया, यह noun हो गया, यह आपके लिए these determiner हो गया, these, those, that, this, a determiner भी होते हैं और pronoun भी होते हैं, हमने last video में पढ़ा था, तो यहाँ पर आप देखें कि नीदर आपके लिए क्या हो गया, pronoun हो गया, pronoun होने के साथ यह क्या बन गया आपका, subject बन गया, are allowed यहाँ पर, यह infinitive है, इसको आगे word में पढ़ेंगे, यह infinitive है, यह infinitive का object है, तो यहाँ पर क्या लेगा है, neither of these ten boys are allowed to enter the classroom, जैसा कि आप लोगों को पता है कि जो either or neither use करते हैं, वो हम two के लिए use करते हैं, किन के लिए use करते हैं, two के लिए, लेकिन यहाँ पर आप अच्छे स दस लोग हैं, अब यहाँ पर अगर दस लोग हैं, तो आपको यह पता है, आप neither use नहीं कर पाएंगे, यहाँ तो condition क्या करें, कि हम यहाँ पर ten replace करके, यहाँ पर two करते हैं, लेकिन ऐसा करना सही होगा या गलत होगा, इस बात को भी जा लिए, अब पिट अगर तुम ऐसा क अब उनको तुम दो कैसे बना दोगें, यह तो पॉसिफिक है, यह गिवन फैक्त है, तो हमें फैक्त के अकोर्डिक चीजों को चेंज करना होता है, जैसे हम बोलना ताज मैं लागरा में करने के दिन आप बोल दिल्ली में है, यह तो थोड़ी सा पॉसिफिल है, आप उसको दिल्ली में है, तो फैक्त चेंज नहीं करना होता है, जैसे आप बोलेगी ताज मैल दिल्ली में है, तो हम माल लें, नहीं हम क्या बोलेंगे, आप गलत है, ताज मैल कहा है, आगरा में है, तो चेंज करना हमें किन चीजों को है, जो गलत है, यहाँ पर हम देखे हैं, जैसे तो नीदर हटाओ यूस क्या करोगे नन यूस क्या करोगे यहां पर नन क्या यूस किया जाएगा यहां पर नन क्लियर रो विटा आंगे यहां कि ब्लोक इस यहां पर आपको पता है कि किसी भी बैक्ती के यहां पर यूस किया कर सकते हैं आपके पास आप यहां तो आप क्या करें प्रतेक बैक्ती को जानता था तो यहां पर जो हमने यूज किया है इसका मतलब क्या है प्रतेक बैक्ती को अब या रखना है इच से ही मिलती चुलती ही हमारे लिए एक और वर्ड होता है वह होता है एफ़ ग्री कॉंपीशन में काफी confusing हो वता है each!!!!!! यहां पर याद रखना कि each अकेला pronoun होता है इच क्या होता है 되면 है इंच क्या होता है बूंड फूंड भी होता है लेकिन every सिर्फ और सिर्फ डिटär माइन होता है यह क्विछ्डी आप आपको इतना तो पता हुआ कि प्रोणावन की कुछ यूज इस हैं इन वह बहुत होता है सबसे पहले हम बता दें एक बेसिक डिफेंट के लिए बेसिकली क्या चाहिए होता है नाउन अगर नाउन नहीं तो डिटरमाइन नहीं लेकिन pronoun क्या उते हैं रेप्लेशमेंट होते हैं कि इसके noun की तो ऐसा नहीं है कि noun अलग से इनको चाहिए एक चीज और दूसरी चीज़ Determiner without noun is conditioned नहीं कर पाते हैं लेकिन pronoun कर सकते हैं और बताते हैं Determiner Compliment नहीं बन सकते हैं आपके क्या नहीं बन सकते तो यह कुछ डिफ्रेंसेस हैं जो आपको ध्यान रहने हैं कि जैसे यहां पर लिखा हुए लिखा होता है तो यह गलत होगा even एक प्रिटर्माइन होता है तो इसके लिए नाउन चाहिए अगर मैं यहां पर ऐसे ना लिखे ऐसा लिख देता इसी सेंटेज को थोड़ा सा मैं चेंज गर देता हूं ही ही लोज वह वह यहां युग से हीह आप पर्शन क्या अव्य नाँंगे लगे तरवत कि यह तो यहां से अपने कुछ सीजे सीखी आगे बढ़ते हैं कुछ एक्जाम्पल को डिसकस करते हैं यहां पर कुछ खुशन्स दी हुए है, इनको आपको सौल करना है, सबसे पहले आप कर देखते हैं, यहां पर देखने हैं, सबसे पहले जो हमारा सेंटेस लिखा है, क्लेंट कि देकर है यहां पर देख रहे हैं यहां पर सकते हैं देखो यहां पर दोक तो सब्जेक्टिटिए चींगे, क्या है यह यह रिखा हुआ यह अब्जक्त होगा किसका इस प्रपोजिशन का अब्जक्त होगा तो आपको पता है जो प्रपोजिशन के अब्जक्त होते हैं वो जो आपकी बर्व है आप को यहां पर चाहिए इच यूजूरी पाइंगे तो आप यहां पर क्या जैने को किस सुझड़ को यहां पर आ जोच्व किशन्गति यहां पर हम यहां यहां पर पास प्लूरल है है या सिंगुलास देखने में तो हमारी यह क्या हो गां लेकिट यह हनपर देखिए कि हुर्ण कर से मिआ पने कार्ड लेकर आइघंगे तो किby Dog cish इसको इसको ऐसे नहीं होता है और बैखती करते हैं कि जब गुरुप बन जाता है तब उनके लिए दे बोलते हैं या भी जो हम भी या दे यूज करते हैं कि लिए ल GIR डियुज नहीं करते हैं डीनषय करते हैं या दो से अधिक या एक से अधिक लोगों के लिए वो अ कि लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आपने यहां पर यूज करने यहां पर यहां पराँ प्राइंप़ तो वही इ tuh DJ करना पड़ेगा यहां पर हिस इच आफ यहां पर आप गया धयान डगना, यह अप आप यहां पर चुल्ड-धेन रहे reckless यह या तुम्हारे थे मिन उप्रोच कि लिए यहां पर आज़ दूद कर एं-देद रहे हां पर किर फॉरthing लिखेंगे इस लिखेंगे एस लिखेंगे हम इस लेंगे हम क्या दिया थे इस करेंगे यहां इनके साथ गवक कैसी आएगी सिंगूलर आएगी लेकिन यहां पर आप देखें यहां पर आप लिख रखें हैं है वह होती हमारी क्या प्लूरल होती ना तो यहां पर आप क्या यूज करेंगे हैं क्या यूज करेंगे यहां पर हैं आगे देखेंगे एक और गलती है आपने फिर से देयर यूज कर दिया है अब आपको पता ही कि इस होता है डिस्टूइटिव लीचर का देयर हमारा गुरूप को रप्रेजेंट करता है इंडिविजुवल को नहीं अब यहां आपको इंडिविजुवल बताना है बैक्तिगत बताना है तो फिर वही गलती सेंग दॉसिगलिटी तो दोनों है तो विटा यह आप पर डिपेंट करता है चाहे आप हर यूज करें और कभी भी आपको यह दोनों एक साथ और अप्षेन में धेगा अगर आपको प्रफर्श करना हो तो आप लिख सकते हैं या फिर आप हर लिख सकते हैं इंग जननल यूज ल प्रपोजिशन प्रपोजिशन का अबजेक्ट वर्ब तू इन्फिनिटिग यह हमारे लिए इन्फिनिटिग हो गया यह आगे पढ़ेंगी अभी इसके बाद बाद पढ़ेंगे प्रुनौन के बाद तो उसमें हम इसको डिसकस करेंगे तो यहां पर देखें अब आपके पा तो यूज नहीं करेंगे तो अगर हुए तो यहां पर यहां पर आप देख रहे हैं यहां पर क्या यूज हुआ है तो एन्फिन करते हैं वो क्या होता है हमारा इदर तो आप यहां पर एनी यूज करेंगे इदर तो हमेशा दया लगना है जब दो की बात हो तो या तो आप यूज करेंगे नीदर या फिर आप बात करेंगे इदर की एनी या नन यूज मत करना बिटा ठीक है एनी और जो नन यूज करते हैं वो हम और दो से अधिक के लिए लेकिन अगर दो हूं तो फिर हम क्या यूज करेंगे इदर या फिर नीडर आफ ऐफ फाइप कार्स यू राइड आप इधर उस तो यहां पर आप देक्टर हैं कि सके मेरे पास कितनी रहा हैं उन में से कोई भी चला सकते हैं लेकिन यहां पर दिए आपने स्क्राइब इकंटर यहां पर कितनी है अफ difल फी इंदर पर यूज नहीं करोगे अब सर आपने बता है इधर का जो मीनिंग होता है वो एनी होता है इधर का जो मीनिंग होता है वो क्या होता है एनी ऑफ टू लेकिन एक बात और याद रखना इधर की एक और मीनिंग होती है जो होती है जो होती है वोत आफ टू यह इच आफ टू इच आफ टू या फिर आप कि एक एक हैं यहां पर आजाई एक यह फिर आपका होता है इच ऑफ टू अधर वाइस कि वोथ कि इच अब बोथ यहां पर आप देखें जैसे इधर साइट ऑफ क्वाइं इस साइड आप एक बात आप अगर अगर इसको तुम कि अगर इसके बाद जो नाउन यूज करोगे वह भी आपकी सिंगुलर ही होगी कैसी होगी बटा सिंगुलर ही होगी डिस्टुबुटिव होते हैं तो हमेंसा यहां रिखना है इधर नीधर और एच और एब्री यह तुमारे डिस्टुबुटिव नेचर के जो हमारे वर्ड टे हैं इनके बाद चाहे आप नाउन उसकरे चाहे आप बर यूसकर हमें सची होगी इसकी होगी मतलब चैनि ke यह क्या क्या इनाउ साइब आधstoffe कि आए तो आई साधर कृणा लागी में एक इसकी मीणिकी सविडिया उप्ट यहां पर आज आज ही एक यहां पर पॉस्टन लखा हुआ है किया ब्लैंक अफ डीस तुट फैञ्चहरा मार्यन हे यूज यूज इस ब्लैंक ओप दोस तो यहां पर आप देखें, either of these two pens, आपने आपद, तो यहां पर आप देखें, either use करना था, तो यहां पर आप are use ना करके, क्या करेंगे, is, क्या use करेंगे, is, either of these two pens, is mine, you can use, either of those, तो यहां पर meaning क्या होगई, any, और यहां पर meaning क्या होगई, each, देख रहे हैं, इधर की meaning क्या होगई, चेंज होगई, यहां पर क्या है, each, और यहां पर क्या है, any, तो यहां से हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी, यहां पर और थोड़ा से इनको conclude कर देता हूँ, यहां पर देखें जो हमारे डिस्ट्रिटिव प्रूनाउंट यह वो कौन कौन से थे हमने जाना इदर निदर और हमारा थीच याद रखना मुटा यहां से हम ने सीखा कि यह अमारे क्या होते हैं प्रूनाउंड यह हमारे क्या होते हैं प्रून शाठ इस अट डिटर्माइनर विंटाइन वह नए लेकिन जो हमारा वर्ड रोता है यह सिर्फ और सिर्फ क्या होगा डिटर्माइनर होगा हमेसा याद रखना इसको कभी भी सब्जेक्ट और यह विए इसको कभी भी सब्जेक्ट या कॉंप्लिमेंट बनाना इसका ध्यान लगना बहुत बिसिक सी बात है यह कभी गभी एक्जाम में आ जाता है इधर नीदर इच और इनके बाद जब भी आप नान यूज करें अगर यह डिटर्माइल है आप नान यूज करें तो अब आप जो नान यूज किये हैं इनके साथ जो नान यूज किये हैं वो सिंगुलर हो गई तो जो आपको वर्व यूज करनी है जो आपकी वर्व होगी वो भी किस नेचर की होगी सिंगुलर नेचर की होगी लोग तो हमेंसा याद क्या रखना जो डिस्ट्रूइट होते ह कि इस चीज़ का थोड़ा सा थ्यानिक में बटे यह एक्जाम में आजाता है बहुत बार नुच लिया जाता है थोड़ा सा अपना दिमाग लगाना देख लेना कि अगर इनके बाद ना लगाओ तो वह सिंगुलर है या नहीं है और साथ में उसके बाद जो बर्व यूस की ग प्रध लगा दोड़ा साथ में उसके अफ़ा चाहा छोम्मक ऊविड़ा इनके इस नाबर नेकर रहान दिस लो है ट्यू सहरा दोय है वह